नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो इसमें हम बात करेंगे हाल ही में जो महत्वपूर्ण अपडेट सामने आई है। तो पहले जो यहाँ पर अपडेट आप ये जैसे कि देख रहे हैं बेरोजगारी को लेकर है, और दूसरी जो महत्वपूर्ण अपडेट है वो हम इसके बाद देखेंगे, तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। तो एक अखबार की जो यहाँ पर ये कटिंग है, ये आप देख देख सकते हैं। पिछले चार साल से लगातार बढ़ रही है बेरोजगारी। देश में तीन पॉइंट जीरो तीन करोड़ युवा बेरोजगार, ये लॉकडाउन के दौर से भी ज़्यादा है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, बेरोजगारी या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। और हाल ही में जो परीक्षाएं होने वाली थी वो भी जो है पोस्टपोन हो चुकी है। तो इससे जो है और बेरोजगारी बढ़ गई है। तो क्या कुछ पूरा मामला है यहाँ पर आप देख सकते हैं। रेलवे की परीक्षा में गड़बड़ी के बाद युवा प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन क्या सिर्फ एक परीक्षा में हुई गड़बड़ी से ही युवा इतने नाराज हैं? जानकारों की माने तो युवाओं में गुस्से की बड़ी वजह बेरोजगारी का रिकॉर्ड स्तर है। बेरोजगारी का डाटा जारी करने वाली संस्था centre for monitoring India economy के ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक सितंबर दिसंबर 2021 के दौरान देश में बेरोजगारी की कुल संख्या 3.18 करोड़ रही है। इसमें से 3.03 करोड़ उनतीस साल से कम उम्र के हैं और यह संख्या 2020 में लगे लॉकडाउन के दौर से भी ज़्यादा है। तब देश में 2.93 करोड़ युवा बेरोजगार थे। और अहम बात है कि 3.03 करोड़ युवा तो वे हैं जो काम खोज रहे हैं और 1.24 करोड़ युवा ऐसे भी हैं जो रोजगार तो चाहते हैं लेकिन थक कर काम नहीं खोज रहे हैं। यदि इन्हें भी शामिल कर ले तो युवा बेरोजगारी की संख्या 4.27 करोड़ हो जाती है। सीएमआई बेरोजगारी का डाटा जारी करने वाली एकमात्र संस्था है और सीएमआई के डाटा का इस्तेमाल आरबीआई समेत केंद्र सरकार के विभाग भी करते हैं। तो कितनी बेरोजगारी है ये आप यहाँ पर आप देख सकते हैं। सिर्फ चार साल में बढ़ गए हैं 1.26 करोड़ युवा बेरोजगार। आयु वर्ग 15 से 19 वाले सितंबर दिसंबर साल 2021 में 40.13 लाख थे। लॉकडाउन का दौर मई अगस्त 2020 में, तो इसमें जाए थे 30.25 लाख और 2017 में थे ये 27.64 लाख। 20 से 24 वाले साल जो 2021 है इसमें थे 2.03 करोड़, 2020 में थे 1.1 करोड़ और 17 में थे 1.06 करोड़।
25 से उनतीस के जो आयु वर्ग वाले हैं, ये है साठ पॉइंट सिक्स नाइन लाख। 2020 में थे इक्यासी पॉइंट टू सेवन लाख और 2017 में थे चौवालीस पॉइंट ज़ीरो नौ लाख। युवा जो बेरोजगार हैं थ्री पॉइंट ज़ीरो तीन करोड़ और 2020 में थे two point nine three crore और 2017 में थे one point seven double seven crore. तो ये आप देख सकते हैं कि बेरोजगारी कितनी ज़्यादा दिन पर दिन ये बढ़ती जा रही है। ग्रेजुएट सबसे ज़्यादा बेरोजगार हैं, शिक्षा स्तर पाँचवीं तक और छठी से नौवीं तक, ये आप यहाँ पर आंकड़े देख सकते हैं। युवा इतने हताश हैं कि नौकरी की तलाश छोड़ चुके हैं। युवाओं में बेरोजगारी ज़्यादा क्यों है? तो नए जो वर्क फोर्स है इसमें युवा ही जुड़ते हैं, लेकिन पर्याप्त नई नौकरियां पैदा ही नहीं हो रही हैं। ग्रेजुएट ग्रेजुएट ज़्यादा बेरोजगार क्यों हैं? क्योंकि कम पढ़े लिखा छोटा मोटा काम शुरू कर देते हैं, लेकिन जो शिक्षित युवा योग्यता के अनुरूप ही नौकरी तलाशते हैं और सक्रियता से नौकरी नहीं तलाशने वाले बेरोजगारी की संख्या ज़्यादा क्यों है? लंबे समय तक काम की तलाश के बाद भी वंचित रह गए बहुत से लोग निराश हो चुके हैं। वे अब नौकरी तलाशने भी नहीं आ रहे हैं, बेरोजगारी बढ़ने का कारण है। तो ये जहाँ यहाँ पर बेरोजगारी के आंकड़े जारी हुए हैं, क्योंकि दिन पर दिन जो बेरोजगारी जो है ये बढ़ रही है। नेक्स्ट जो यहाँ पर महत्वपूर्ण न्यूज़ अपडेट है उसको देख लेते हैं। तो ये आई है यहाँ पर H P S C S S C dental surgeon भर्ती मामले में आरोपी अनिल नागर का दावा। अश्विनी शर्मा ने मुझे एस सी एस के पंद्रह, डेंटल सर्जन के सत्रह नंबर दिए थे। अश्विनी शर्मा का दावा, अनिल नागर को एस सी एस के पाँच, डेंटल के तेरह नंबर दिए थे। इसमें क्या कुछ पूरा मामला है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। हरियाणा लोक सेवा आयोग के S C S dental surgeon भर्ती मामले में आरोपियों के विरोधाभासी बयान सामने आए हैं। एक आरोपी अश्विन शर्मा ने दावा किया कि उसने अनिल नागर को एस सी एस के पाँच और डेंटल सर्जन के तेरह रोल नंबर दिए थे। अनिल नागर ने दावा किया कि उसे अश्विनी शर्मा ने एस सी एस के पंद्रह और डेंटल सर्जन के सत्रह नंबर दिए थे। यह विरोधाभास स्टेट विजिलेंस ब्यूरो की अदालत में दायर किए गए आरोप पत्र में सामने आए हैं। विजिलेंस ब्यूरो ने हालांकि एस सी एस के तेईस और डेंटल सर्जन के तेरह रोल नंबरों को संदिग्ध मानकर उनकी आंसर शीट कब्जे में ली है और उन्हें एफ एस एल मधुबन भेज रखा है। इन दोनों परीक्षाओं के पास हुए उम्मीदवार और फेल हुए उम्मीदवार एस सी एस की तरफ से इन दोनों पदों की भर्ती के लिए जाने वाले फैसले का इंतजार कर रहे हैं। अश्विनी जो शर्मा है, इन्होंने स्टेट विजिलेंस ब्यूरो के पास यह किया था दावा कि जब स्टेट विजिलेंस ब्यूरो के इंस्पेक्टर फूल कुमार के सामने 18 नवंबर 2021 को गिरफ्तार होने के तुरंत बाद इंकशाफ किया तो उसने आरोपी नवीन से एस सी एस भर्ती के प्री पेपर के लिए 20 लाख रुपए प्रति उम्मीदवार सौदा तय किया हुआ था, जिसमें उसके द्वारा पाँच उम्मीदवार पास करवाए गए हैं जिनके नाम उसे नहीं पता। वह केवल नंबर और उसे एच पी एस के डिप्टी सेक्रेटरी अनिल नागर को दे देता था। इसके अलावा उसने तेरह डेंटल के लिए अनिल नागर को दिए थे। स्टेट विजिलेंस ब्यूरो ने दावा किया कि अश्विनी शर्मा ने फिर पुलिस हिरासत में बिना डर भय के स्वेच्छा से जो है यहाँ पर इंकशाफ किया और नवीन से मेरी मुलाकात एक साल पहले कंडर निवासी विजय के माध्यम से हुई थी। और नवीन ने मुझे एस सी एस भर्ती के लिए प्री पेपर पास करवाने के लिए बीस बीस लाख रुपए में प्रति उम्मीदवार सौदा तय किया था। उसने मुझे पाँच रोल नंबर दिए थे, जो पाँच उम्मीदवार पास हुए उनका नाम मुझे नहीं पता है। मैं तो केवल रोल नंबर और पैसे अनिल नागर, जिसकी राजीव प्रसाद नाम के व्यक्ति के माध्यम से जान पहचान हुई थी, उनको देता था। इसके बदले में मुझे डाटा प्रोसेसिंग का कार्य मिलता था और दो लाख रुपए कमीशन के तौर पर मिलते थे। इसके अलावा मैंने तेरह केस डेंटल के लिए अनिल नागर को दिए थे, जिसमें से आठ नवीन, चार पवन गुप्ता, कंट्रोल बंसीलाल विश्वविद्यालय भिवानी के थे और एक केंद्र देवेंद्र रावत मलिक फिनटेक, जिनके पैसे भी कुछ अनिल नागर को दे दिए थे। बाकी का हिसाब करना है जो लगभग एक रुपये बनता है। तो ये रुपये मेरे घर में रखे हुए हैं, जो इन रुपयों को आपको बरामद करवा सकता हूँ। इन रुपयों को भी मैंने अनिल नागर को देना है, जो मैं उसको रुपये लेते हुए पकड़ा सकता हूँ तथा अन्य व्यक्तियों को भी जिनके मैं भिवानी, नोएडा, यूपी के ठिकाने दिखाकर पकड़वा सकता हूँ। मैंने यह कार्य अनिल नागर के कहने पर किया है। इसके बाद स्टेट विजिलेंस ब्यूरो ने अश्विनी शर्मा के झज्जर जिला स्थित उसके गांव जमालपुर में इतने रुपए की नकदी कब्जे में ली है। बाद में यही राशि अठारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को ही अनिल नागर के पंचकूला स्थित दफ्तर में मशीन पहुंचाने के नाम पर एक बॉक्स में अश्विनी शर्मा ले गया और विजिलेंस ने अनिल नागर को उसके दफ्तर में इस राशि से के साथ अठारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को ही अनिल नागर को गिरफ्तार कर लिया। तो ये इसमें पूरा मामला था, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये जो विजिलेंस जो है इसने स्पेस के तेईस, डेंटल के तेरह, सोलह रोल नंबरों की ओएमआर शीट कब्जे में ली है। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो है यहाँ पर पूरा मामला था। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले इस प्रकार की महत्वपूर्ण अपडेट को पाने के लिए और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।